हेलो स्टुडेंट्स मा धर्मेंदर पाठक आज मा एसी प्रिपिरेशन मा जुटे का विद्यार्थी हरू को लागी ग्रैविटेशन वा फोर्स सम्मका नुमेरिकल हरू कसरी बनाउने बने रा सानुब वीडियो ले रा प्रस्तुत वायको छो जस्मा मैले चैप्टर वन फोर्स बाता आउने कोमन टाइप को नुमेरिकल हरू रा त्यसलाई सजीलो बन्दा सजीलो तरीकाले कसरी कम समय मा हलगर्ने बनने योटा सानुब टेक्निक लिए रा पस्तित भाक छो रा येस वीडियो मा बहायका संपुर्न नुमेरिकल कोईश्चन हरू हरू हरनुवला सब वी कोईश्चन हरू त्मयारू के पुरानो ओल्ड कोलेक्शन एसी रा एसलसी बाता लिये को हो जसमा आमिले कुन फर्मुला लगाउने कसरी सल्व गर्ने बनने कुरा डिटेल मा डिस्कशन गरेका संपुर्न सब बन्दा पईलू कोईश्चन रायको साथ इस एक्सल्रेशन दू ग्राविटी अन दा सर्फेस अब दा आर्थ इस 9.8 मिटर पर सेकेंड स्वाय अब यस कोईश्चन मा पर्थभी को मास दिये को पनी चाहिना लाहामिलाय हल गर्दा चाहिना पनी चाहिना तर यह कोईश्चन मा दिये को कुलूज हरू को आधार मा हमिले हल गर्दा चाहिना पनी कती पल्दा कोईश्चन यो दिये को हुन चाहिना वह अधार साल्व दिश कोईश्चन अन्दा बेसिश अफ कुलूज गिवेन यो कोईश्चन मात रहे अब त्याह यदि आमीले प्रत्वी को मास राख दियों वा मास अप अर्थ पुट्ट गर्यों अधर बैलुज हरू राक्यों बने त्यसको कुने अर्थ रह दईना ता सब बंदा पहला यो question मा है में हेरों के के कुरा हरो जानकारी दिये को छा तो हेर अट फस्ट गिवेन दाट रेडियस अफ आर्थ गिवेन R इकल टू छद दिये को हामरो हेरों तो के सद दिये को 6400 किलोमेटर अब यो लाइ सब बंदा पहला है मेले मिटर मा परिनत गरों 6.4 इंटू 10 तू दे पावर 6 मिटर अब के ही हाइट मा फिर्थिभी को सेंटर देखिए यहरों गिवान या सर्फेस अब दा आर्थ सर्फेस देखिए यति किलोमेटर भने को छा भने पाचि एट हाइट गहाइट ही हाइट हाइट हैट हैट गिवान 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 टी सिक्स हंड्रेट किलोमेटर यह भने को कथ आएट 3.6 दा देखिए यह पावर 6 मिटर यहरों here given that at height radius is अब नया रडियस हांडो बन्यू जा स्लामिक की नांदियू R plus H R plus H अब जोर दिमेरो 3.6 into 10 to the power 6 plus 6.4 into 10 to the power 6 अब योला हमिले 10 into 10 to the power 1 into 10 to the power 7 meter वने दाना अब जी अन्दा सर्फेस अन्दा सर्फेस अन्दा सर्फेस माहमिले G1 मान्दयों यो काति दिये को चा 9.8 meter per second square at height H G U is equal to G dash मानो अन्दी हाइग 36 kilometer अब नया अक्सलेशन दू ग्राविटी काति दिये को चा जी दास अब आमिले योटा नया फार्मूला को कुरा ग़र सो मेरों we know that G upon G dash equal to R plus H square divided by R square अब यो नया शुत्र कहा बाता हाई हो यो हामिले परेते को गी हाइट बार्यों बने आपाले अक्सलेशन दू ग्राविटी काशरी तपहला शुरुमा G equal to आमिले परेचो G M upon R square अब हाइट बार दा किरी नया g' गाद g1 एक्वाल टू है रहों यहां मिलें g' माले आचा हूं g' एक्वाल टू यह के वोला gm अपन r प्लस h को बले स्क्वाएँ अब पिल्टिभी को surface on the earth g इक्वाल टी at height दाट r प्लस h स्क्वाएँ gm अपन r प्लस h स्क्वाएड अब यह द्युटा बाता मिले के बनायों यह नया समिकरन g अपन g' इक्वाल टू अब गm अपन r स्क्वाएड दिवाइड बाय gm अपन r प्लस h को होल स्क्वाएड अब गm, gm केंसिल बाखी के बस्यों यो माथी ज्यादा r plus h को whole square upon r square अब ये दुई ट्या को relation लाए आमिले यहां डायरेक्ट के लिख्यों g upon g dash equal to r plus h square divided by r square अब यो relation बाता आमिले छोटो समय मां कि निकालना सक्षों acceleration due to gravity अना अर्थ अब यहां एरो g upon g dash अब तो नाया आमिले निकालना पर निकालना g dash which is equal to अब इसको value आमिले निकालना g dash equal to cross multiply गरों यो यो cross multiply गरों मने पशिए g r square upon r plus h square अब यू g dash will be g kati साम्रो 9.8 इंटो r kati स 6.4 into 10 to the power 6 go whole square है हो whole square divided by अब यो दुटा ले जोडे राया को सा 1 into 10 to the power 7 go whole square अब यो ले है अमिले 9.8 इन्टो स्क्वाइर गरो 4.6 मत्रे यह अला नेरली 40.96 डिवादेट बाइ 1 रायो ने इन्टो 10 तुदी पावर गर 12 अब यह 1 इन्टो 10 तुदी पावर 7 को डौबल गरो 14 अब यह यह लाया अमिले लेक दाया उचीज इक्वाल टू यह दूटाले मुल्टिप्लाई गरो तो 4 9.8 इन्टो 40.96 यह वादेको 401 इन्टो अब टुदी पावर 12 माइनस 14 अब यह लाया मिले साल गर्दा 401 इन्टो 10 तुदी पावर माइनस 2 5.01 मिटर पर सेकेंड स्कार हम्रो अंसरांच अन्टाले डिरेक्टा हम्री अपन गर्दास इकल टू आर प्लॉस स्कार अपन आर स्कार पर्मूला बात अर्थ सर्फेस बात कथी हाईट माझ जांदा हम्रो एक्सलेशन दू ग्राविक को बालू क्वाथी चेंज हुन्च बनने निकार न सक्षू। मास एंड राडियस अब दा अर्थ आर्थ आर्थ 6 इन्टु 10 तु दी पावर 24 केजी और 6400 किलोमेटर रिस्पेक्टिवली क्याल्कुलेट दा वेट अब 100 किलोग्राम मास अन्दर सर्फेस अब दा अर्थ बस्तु हो पिर्ठभी मा वाचनरमा मा या बिरहसपती मा तोलन निकाला तेस ग्राव को पिन्द दियेखो हुनु परियो रद्थ तो पिन्द कीमा हुनु परियो किलोग्राम यहा हमीले सब बन्दर कोहिला लेखों सुरूसां इसमार दिये कही छा एरों मास अब द अर्थ इसलाय हमिले क्यापिटल M इकल तो 6 इंटो 10 तो दी पावर 24 kg अब इस वाची दूसरू स्टेप मां मिले की गिरने त्यो ग्राव को अर्द व्यास कती चा तो दूसरू मां मिले या जो ग्राव बने को फिर्थिभी को पिर्थिभी को अर्द व्यास देखोचा और रडियस अब द अर्थ जसलाय हमिले के मांदियू आर एकल तो 6400 किलोमेटर अब या विचार पुर्यों कोर्यो रडियस ये दी किलोमेटर माच वावने त्यसलाय हमिले के गरने मीटर मालाने अने मेटर मा लगना लाए 6400 अब हाजार ले 1000 ले मुलिप्लाय गर्यों अने 3 वाट जिवो थाजिवो थाजिवों ये अब के वाव मेटर जसलाय पावर अब टेन मा चेंड गर्दा 6.4 अब हामिले पॉंट डेसिमल लियों वो 6 पाशी अब यो डेसिमल पाशी कती ओता डिजिट्छा 1,2,3,4,5,6 इन्टू 10 पुदे पावर 6 मीटर के गर्द मा अबले पावर मा लगें पावर अश्टेन मा एक्सप्रेस गर्द मास लाइक बनी रेडियस लाइक बनी जसले गर्दा क्याल्कुलेशन मा सजिलो हुंच और को दोसरो चाईये को बने को हमिले आफे पने जानू करने उन्छा युनिवर्शल ग्राविटेशनल कंस्टेंट जसले हमिले की बन्छा क्याप्टल जी इसको वैलू उन्छा 6.67 इन्छा 10 to the power minus 11 newton meter square per kg square अब जुनिवर्शल ग्राविटेशनल कंस्टेंट को वैलू यह उटे राख्षां यह क्यों हो कंस्टेंट हो अब त्यसकोच ही अदर इसले मास अब अब्जेक्ट याज दिये को सहरो मास अब्जेक्ट गिवन यार M equal to 100 kg और हमेले के निकालू पर्णे हो weight of an object on the earth's surface निकालू करने जसले हमेले w equal to water तो जुन्सुके numerical solve गर्दा पहला question मा given चेक्टे चो हमेले sequence मा अर्याज गर्यों radius ले आर ले weight of object equal to weight of object we know that we know that w equal to k under m into g mass into acceleration due to gravity तो यहां हमेले सब बंदा पहला केंदी कालो mass दिये कोई acceleration due to gravity calculate गर्दू पर्यों acceleration due to gravity को हमेले formula लेक्टू पर्यों तो युशमा हमेले हमेले थार लेक्टू आर्यों acceleration due to gravity calculate गर्दू आर्यों here acceleration due to gravity we know that g into m 1 upon r square अब जहां g को वैल्यों आमिले थार निशा 6.67 into 10 to the power minus 11 into m को वैल्यों थार निशा 6 into 10 to the power 24 kg divided by radius आमिले बंखर लेक्टू पर्यों पर्यों 6.4 into 10 to the power 6 meter यसको पोड़े अब यह सरी आमिले आमिले बनावदा धेरे calculation गर्णू पर्यों power of 10 अरूले नौच अलमने त्यों पाहे को digit ले मुल्टिक्लाई गर्षां 6.67 into 6 20.02 into 10 to the power अब यह कथिछा 24 minus 11 divided by 6.4 kohol square आम 6.4 into 6.4 equal to 40.96 into 10 to the power 10 to the power 6 square square गर्णा कथिया 12 अब थर्ड स्टेप मार्ड आमिले 40.02 40.96 ले डिवाइड गर्षां यह आउसा 0.977 अब यह आया कथि आम्रो 10 to the power गर्टाओं दा आयो 13 30 अब यह 10 to the power 12 माथि जादा गर्टाओ अब यह बहने के आम्रो आम्रो एंसर कथिया आयो 7 विच इक्वाइड तो 0.977 इन्टो 10 विच इक्वाइड 9.77 meter per second square अब यह आम्रो एक्सलेशन दू ग्राविटी मात्रे यह अब के नी कालनू परे weight अब यहां मेले के ले कैसो again weight again weight equal to M into G M दिए के question मा दिए के इसा पहिले देखिने 300 kg into 9.77 which is equal to 977 newton यह आम्रो एक्सलेशन दू ग्राविटी निकाल शां weight पता लाउन करे पुनी पनी अब्जेक्ट को यदी mass of earth or any planet रत्यसको radius था शाबने आम्रो एक्सलेशन दू ग्राविटी निकाल शां रत्यस लाए mass ली multiply गरे अब इसे क्वेश्चन लाए अर इक अथी फरक डंबाट अपनी सोधी यह कुष्चा जास्ते mass radius of earth उत्ती नहीं हुन्छा तर Mount Everest मा 100 kg mass अब्जेक्ट को weight कती होला यदी तिस्तो questions हो वाने इसमा थोरे हामेले परिवर्तन करने बढ़चा अब अगी के question लाए या अगाडी को question माहामेले के पार पिर्चुबी कोश्च्व तरमा exhalation due to gravity कती हुन्छा रभ वस्तु को तरु कती हुन्छा अब यदी वस्तु लाएक पिर्चुबी को सता देती के माथ ही राखदा तिसको तरुमा के फरकाऊंछा जस्त या कोश्च्व दिए कोशा, if mass and radius of earth are 6400 km and 6 into 10 to the power 24 kg then what will be the weight of 100 kg object on the top of Mount Everest of high tierti अब यहां मिले यस्लाइ स्वाल हुन्दा यहां here in equation already given that mass of the earth that is given here 6 into 10 to the power 24 kg other radius given radius of the earth are equal to 6400 km height is here given 8000 और पहला मिले radius like क्ये गर हों expand गर दियों meter फार्म मा लगाँ 6400 3-0 meter अब हाइट यहां meter मा दिये को छा radius नहीं किये मा kilometer मा दिये को छा अब यह दूते फारात वहां कोना ले दियेक्ट हामिले जोर्न पाऊद हैनों पहला क्ये गरनू परेऊ kilometer ला मीटर मा लगें अब हामिले यहां height of Mount Everest भी एको छा यहां लेक्ये मान्जो h 8,848 meter हार r r plus h आमेले निकालन करें r plus h बने को अब यह दूताल है जोरों तो 6,4,0,0,0,0 जोर 1,2,3,4,5,0 हार तो 5,0 plus 8,8 4,8 meter यहां आमेले mistake गरें जोर्दा 6,4 0 8,8 4,8 meter हारों क्यों गरें आमेले राइट बातर unit position बातर 1,2,3,4,5,6 1,2,3,4,5,6 आमेले आमेले अब आमेले था नहीं सहा यहां दीए कही सहा रहों था यहां दीए को बह universal gravitational constant is capital G को value 6.67 into 10 to the power minus 11 newton meter square per kg square आमेले थाचा अब के निकाल लुपर weight equal to what w equal to what to हमेले थाचा we know that w equal to m into G अब बने को mass into acceleration due to gravity अब यहां हमेले universal gravitational constant अब यहां है universal gravitational constant दीए के रहों अब यहां हमेले के निकालनों पारे हो यहार what is weight of an object weight के वला तो यहां हमेले short word नहीं है रहो we know that we know that w equal to n into G अब यहां M बने को mass of object oh mass of object G बने को के वह acceleration due to gravity यहार G can be calculated by GM upon अब हाइट मा बने R plus H को square अब हाइट को value 6.67 into 10 to the power minus 11 mass को value बाइट 6 into 10 to the power 24 divided by R plus H मा मेरे लिख्याच हो है रहां 6.40 8 848 into 10 to the power 6 को whole square करां है अब हाइट अब हाइस बाता हामे लेकी गरना सक्षाँ यहले calculation गरां अब हाइट परच यहामे एक्सलेशन दूट ग्राविटी को value करती यहाँछ इसलाए multiply गरदा 6.67 यह बने को 40.02 10 to the power 24 बाता 11 बाता है अब हाइट अब हाइट 6.4008 अब हाइट अब हाइट अब हाइट 6.4 1.07 into 10 to the power 6 को डब हाइट अब हाइट अब हाइट 0.974 into 10 अब हाइट 7.4 meter per second square acceleration due to gravity हाइट अब हाइट पाइट अब हाइट निकालाँ तब हाइट अब हाइट W equal to M into G 9.74 equal to 974 Newton is the mass or weight of such object or weight of 100 kg object on the top of Mount Everest next question next question what will be the height of tower if a stone drop from it strike ground after 3 seconds अब अब यस्तो question हाइट अब यहाँ stone drop from tower अब हाइट अब हाइट of tower equal to equal to s or stone dropped it means it means what initial velocity is 0 or initial velocity of stone or u equal to 0 time time taken to reach on the ground t equal to 3 seconds 3 seconds अब अब आने लाइट हाचा कुने object जहर्योगाने ते समा acceleration due to gravity लाच्छा अने acceleration due to gravity G equal to तो कती उने गर्छा 9.8 meter per second अब आने ले निकालन परने के what will be the height object s equal to what हाइट हाचा है we know that from equation of motion s equal to के हुद राइचा ut plus 1 upon 2 80 square जान initial velocity कती चाँ 0 time बाच 3 plus 1 by 2 upon acceleration due to gravity कती लागने बाच 9.8 2 square बाने को 3 को square अब 0 into 3 0 बाच 1 upon 2 9.8 into 9 which is equal to अब यो लाए multiply गरोंगा यो लाए divide गरोंगा 4.5 and यो डीटेले multiply गरोंगा कती आउने बाच 41.5 meter approximately it is the height of tower अब यहाँ अब यहाँ की विचार गरनू परे कुने अब्जेक्ट जहरे को शा भने तेसमा लागने acceleration due to gravity 9.8 meter per second माथी ते रफाल्यों भने तेसमा लागने acceleration due to gravity negative होन्छ minus 9.8 meter per second square होना जान्छ रख कुने अब्जेक्ट यहार यह drop यह वने initial velocity 0 thrown vertically upward then final velocity 0 तेस्ट अरकु निमेरिकल यह what mass can weightlifter lift on the surface of the Jupiter if we can lift 50 kg on the earth जान दिये कुछ acceleration due to gravity of earth 9.8 meter per second square acceleration due to gravity of Jupiter 9.25 meter per second square तब पहिला मिले दिये को term होन्ट गर रहा हो है mass lifted on the earth like के मानो M1 1 equal to 35 kg mass lifted on the Jupiter अमे ले के माननो M2 अगा यह भाने को वात हमे पता लाउनो गरने बहा acceleration due to gravity of acceleration due to gravity of on earth and G E वाने रहा हो 9.8 meter per second square अगा वाने दिये को acceleration due to gravity on the Jupiter on the Jupiter G J 25 meter per second square अब हमे ले कती मास Jupiter हमें लेख होला तो इस तो question अरुको लागी हामे ले के बुजनो परयो Weight lifter can apply same force on the earth and same force on the Jupiter He can lift same weight on the earth and Jupiter उसको इंताना body मा लागने body ले लगाउना सकने force दुबे ठाउमा बराबर होंशा अने के लेखनो परयो हमे ले we know that weight lifted on earth equal to weight lifted on Jupiter अब ये दिया मिले weight lifted on earth W1 माने weight lifted on Jupiter W2 माने W2 बराबर same force applied everywhere M1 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 D A 9.8 meter per second square which is equal to M2 mass lifted on Jupiter into 19 19 6 25 meter per second square mass lifted to 19.6 kg lifted on the Jupiter अब अब इसमा यदी height related problem अब he can jump 1 meter on the surface of the earth what height he can jump on the moon अब क्या acceleration due to gravity duty को दिये कोँचा मानो जी acceleration due to gravity दिये कोचा moon को अब बन्दा 6 times less 6 times more height he can jump next question अब mass and radius of Jupiter is 319 and 11 times is more than or times respectively breaking oh question दिये कोचा if mass and radius of Jupiter is 319 and 11 times respectively bigger than that of earth then how much acceleration due to gravity of Jupiter is bigger than that of earth mass Jupiter को 319 times अब यसला मिले पहला question दिये कोँ लेखाँ रहाँ let go अरगे mass of the earth equal to capital M1 अब के वला the mass of Jupiter अब अब या question मा कती time माने को 319 times तो यह लेख के मानने 319 M1 है रहाँ जती times body the radius of the earth है रहाँ कती शादिये को equal to है रहाँ तो यह लगभग साम्डों डिये को कमान यह R अब रेडियेश of the Jupiter आमे लेँ निकालाँ यह earth बन्दा कती 11 times 11 R अब हमे लेख के निकालनू पर एक्सलेशन दीटो ग्राविटी अन्दा जुपीटर अब आमे ले G equal to Gm upon R square फर्मूला जाने चाहूं G बने की इनिवर्सल अब ग्राविटेशनल कंस्चेंट चेश माचेंज हुदाईना माचेंज हुदाईना माचेंज हुने बाग कती 319 Gm upon 11 R ko square गर को अब 319 upon 121 on Gm upon R square just like you divide और 2.6 3 times acceleration due to gravity of earth कथी टाइमा 2.63 अब यहां अरको पाड़ दिये को सा यदि अर्थ को अक्सलेशन दूटू ग्राविटी कथी सा 9.8 होदा जुपिटर को अक्सलेशन दूटू ग्राविटी कथी गोला तो यह से मां में ले थपना सक्षों ग्राविटर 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 ग् next numerical if mass of the earth is 6 into 10 to the power 24 kg and radius of the moon is 1.7 into 10 to the power 6 meter what will be acceleration due to gravity on the earth if it is squeezed to the shape of moon and the question is the mass of earth is 3.1 to the power of earth m equal to earth m equal to 6 into 10 to the power 24 kg of earth like squeezy variable mass to change the radius of the world change the radius of the earth r equal to r equal to r equal to 1.7 into 10 to the power 6 meter this radius of the earth is what we need to do to keep the earth from the moon universal gravitational constant same 6.67 into 10 to the power minus 11 newton meter square per kg square oh now we need to take g equal to what and we know that g equal to g m upon r square g was 6.67 into 10 to the power minus 11 m was 6 into 10 to the power 24 upon r1 equal to 1.7 into 10 to the power 6 whole square is like 40 like 2.8 into 10 to the power 9 into 10 to the power 8 9 into 10 to the power 12 is like 40 like 2.8 like nearly 13.8 into nearly 13.8 into 10 to 10 meter per second square now here we have new acceleration due to gravity on the earth surface when it is squeezed to the moon this way i'm here i'm here this video my lesson one force code different types of numerical go about it on the diskussion go REMRECLE love you and the channel subscribe go bakno the video like go bakno la or go next video my chop sambe nimr kay liera fairly pastie cune is that grandparents thank you झाल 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 झाल